दमस्कार आप देखने हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नदिनी आदो वक्त हो चुका है उत्रपतेश की बड़ी खबरों का आए डजर डालेते हैं खबर गोंडा जिले से है जहां दोरी पर है डीप्टी सीम ब्रिजेस पाठक भी जिला अस्पिताल का ओचक नेरिक छड़किया साथी मरीजों से बाचित करके स्वास्त वेवस्ताओं की जानकारी भी ली जसके बाद उपकेंद्र का भी नेरिक छड़किया जहां उपकेंद्र पर ताला लटका हुआ मिला जिसके चलते ही डीप्टी सीम ने कारिवाही के आदेश दिये हैं अब आने वाले दिल्ली विधानसवा के चुनाओं में केजरिवाल बूरी तरह से हारेंगे फ्लापसों साबित हुए है कांग्रेस पार्टी डिरेल्ड हो चुकी है उनकी इंटरनल सिस्टम खराब हो चुका है कई वर्सों से उनके पास अध्यक सित्ता नहीं है उनको देश के जनता से कोई चिंता की बात नहीं वो अपने परिवार को आगे बढ़ाने के लिए काम कर रहा है लेकिन यह राहूल गांधी तो बहुत मेहनत कर रहा है वो आप जानते हो उनकी मेहनत इटली से लेके कहा तक है खबर बदायू से है जहां थाना अलापूर पुलिस ते तीन योकों को बलोरो गाड़ी के साथ गिराफतार कर लिया साथी योकों के पास से 25 किलोग्राम डोडा बरामत किया गया है जिसके कीमत अंतरास्वी बाजार में 10 लाख रुपे बताई जा रही है वही पुलिस ने योकों को गिराफतार कर जेल भेज दिया है उपुमोख्यमंत्री केश्यो प्रसाद महौरिया का हेलिकॉप्टर सोनभड के चुर्क पुलिस लाइन में उतरा जिसके बाद यहां कार से वो सरकेट हाउस में पहुँचे जहां पर उन्होंनी भाजपा कारयाले के पास बने पंडित दिंदाल उपाद्धाय मार का भी लोकार बढ़ किया साथी डिप्टी सीएम ने अधिकारियों के साथ कई जगों का बेनेरक छड़ किया यूपी में बीजेपी के नवडियुक्त प्रदिश अध्यक्ष भूपेन सिंग चौधरी का पहला गाजया बाद दोरा है आपको बता दे कि आगामी कारेक्रमों के रणीती बनाई जाएगी साथी वहीं दो हजार चौबिस को लेकर लोक सभाचुनावी भाजपा तैयारी शुरू कर चुकी है इसको लेकर भाजपा ने कई अभियान चलाए है ख़वर बदायू से है जहां थाना अलापुर पुलिस ने तीन यूओकों को बलोरो गाड़ी के साथ गिरफ़तार कर लिया है साथी यूओकों के पास से 25 किलोग्राम डोड़ा बरामत क्या है जिसके कीमत अंतरास्वी बाजार में 10 लाख रुपे बताई जा रही है पुलिस ने यूओकों को गिराफ़तार कर चेल भेज दिया है भाजपा उतर प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष बुपेंच चौधरी का आजगाज याबाद में पहला दोरा था जिसमें कारेकर ताओ और प्रदाधिकारियों ने यूपी गेट पर भबे स्वागत क्या साथी प्रदेश अध्यक्ष का काफिला यूपी गेट पहुचा जिसके बाद भारी भेड ने प्रदेश अध्यक्ष को घेल लिया वही भेड में सेल्फी और धक्का मुक्की के चलते भुपेड चौधरी काफी नाराज होते हुए नजर आए प्रदेश अध्यक्ष भुपेड चौधरी नाराज होकर बेना कुछ कहे मन से सिधा मीटिंग में रवाना हो गए तो वही इस दौरान हमारी समवादाता ने पश्यम प्रदेश अध्यक्ष और विधारिक से बाचीत की आईए आपको दिखाते हैं तोड़ी कुछ समय में आप पर जो प्रदेश अध्यक्ष है भुपेंद्र सिंग चौधरी वह आप पहुंच रहे हैं अलागि यहां पर देखिए हमारे साथ और बिधायक सुनी सर्मा जी हमारे साहिवाबास से बिधायक हैं उनसे पूछेंगे किस तरह से आप करताओं के बीच में उनकी बहुत गनिश्चता है और पर देश अध्यक्ष के रूप में पहली बार आ रहे हैं चेत्रिया बैठक में कार्यकरताओं बहुत उत्साहा है जो से और वह अविनंदन करने के लिए हैं सभी कटा है जैसा कि पश्ची मुत्तर परदेश का ही उन्ह कि पूरे पर देश में सभी चेत्रों में जाएंगे पर पहुचने क्या कुछ रणीती रहने वाले पश्ची मुत्तर पर देश में आज नवनियुक तमाने पर देश चादरी बुपेन सिंह जी का परत्मागमन है और पश्ची मुत्तर परदेश के कार्यकरताओं में लिघ्ञास विए तरपरदेश निष्चित तौर पर दोजार चौबीस का बेगल विव भी स्टी मुत्रपरदेश चे बजएगा उत्तर पर देखे बंच्टेनल्बहमत ले रहा हैं देखिए दोजार चौबीस की सुरुवात पश्ची मुत्तरप्रदेश से होती है, मोहित वजिवाई जी का कहना है, खास्तोर पर यहाँ पर सभी भाजपा नेता पहुंच चुके हैं, लगातार यहाँ पर भाज़ूम देख सकते हैं, किस तरह से पूरी प्रीड है, यहाँ प तिलोई तहसिल के वरिष्ट समाज सेवी गांधिवादी तरीके से सताग्रा पर बैठे, वहीं समाज सेवी तिलोई तहसिल को राइबरेली जिले शामिल करने के मांग को लेकर हैं, उन्होंने कहा है कि तिलोई तहसिल और जनपद मोख्यालक गौरी गच्च की दूरी 78 किलो कारिकम चला रहा हूं मैं यहां पर दूप में आज इसलिए बैठा आज आज नवे दिन कि मैं 25 तारी को सब को नोटिस देकर के DMCM को बैठा हूं आज तक मेरे पास कोई नहीं आया है तो मैं उब करके सड़क पर आ रहा हूं धीरे-धीरे और इसके बाद एक से एक आगे ब गाजीपूर के रेवती थाना शेत्र में बाड प्रभावित गाउं अठाटा में बड़ा हसा हूं गया था एक नव जस पर करीब 20 लोग सवार थे आपको बता दे कि बाड के पानी में नव डूब गई थी जसमें बैठे दो लोगों का शव निकाला गया जबकि अभी भी पांच बच्चे लापता हैं वही नाव में बैठे अने लोग सुरक्षित बच गए थे डी एम और एसपी समित एंडी आरफ टीम मौके पर पहुंची वहीं एंडी आरफ की टीम ने रेस्क्यू किया और चार बच्चों के शव निकाले गिले साथी डीम ने बताया कि हासे में ब्रित लोगों के परिजनों को चाल लाख मौजा शासन अदेश अनुसार दिया जाएगा कल जो है अटाटा में एक नाव डूब गई थी हासा के कारण जो बताया गया है कि वहाँ पर बगल से नाव के साब जा रहा था तो लोगों जब सर्व को देखा तो भगदर मज गई इसमें से दो लोग नीचे कूद गए जिससे कारण नाव जो है डूब गई कि नाव पर 17 लोग थे कल दूब डेट बादी जिसको कल ली गई थी आज जो है जो पांच लापता थे उनमें से चार लोगों की डेट बादी मिल गई है अभी भी एक बच्ची का लापता बताई जा रहे है देवरिया में पुलिस ताबर तोड एक्शन ले रही जिसके चलते पुलिस ने एक हपते के अंदर तीन अपराधियों के घर कुर्क कर दिये वही पुलिस की इसकारेवाही से अपराधियों में खलबली मच गई है जिला मजिस्टेट देवरिया के आदेश के अनुपालन में गैंगेस्टर एक्ट का अभिप्त अनवर जो एक शातिर किस्न का अपराधी है और गैंग बनाकर अपराध बिलित रहता है इसके विरुद गिरोवंद धिनियम की धारा चौदा एक के तहट थाना तर्गुलवा छित्तर अंतरगत ग्राम कंचन पुरिस्थित इसकी भूमी भवन और दो वहान जिसकी अनुमानित कीमत लगभग 71,21,000 रुपे की है कुर्क किया गया है पुलिस ने एक हपते के अंदर तीन अपराधियों के घर कुर्क कर दिये हैं वही पुलिस इस पर कारेवाई करने से अपराधियों में खलबली मच गई है पुलिस का ताबर तोड एक्शन चल रहा है जिसके चलते पुलिस ने एक हपते के अंदर तीन अपराधियों के घर कुर्क कर दिये हैं वही पुलिस इस कारेवाई से अपराधियों में खलबली मच गई है देवरिया में पुलिस का बड़ा एक्शन अपराधियों के घर एक्शन ले रही है पुलिस हर दोई पुलिस ने दो साल पहले हुई हत्याकान का रिक्रियेशन किया बता दे कि हत्याकान में अभी तक पुलिस को कोई काम्याबी नहीं मिली हत्याकान का रिक्रियेशन करने से गाउवालों में हड कम्प का महौल है वही यूवक के परिजनों ने बताए कि अग्यात लोगों ने हत्याकर शोव को पुल्स के नीचे फेग दिया था जिसका रीक्रियेशन पुलस ने क्या है हर दोई में हत्याकांट को लेकर पुलस ने रीक्रियेशन क्या है परिजनों का कहना है कि हात्या कर युवक का शव नदी के नीचे फेक दिया गया था उसी कड़ी में हमारे साथ इसमें अधिक जानकारी के लिए हर स्राज पूलस ने हात्या कांड को लेकर रिक्रीएशन क्या है और क्या कुछ अधिक जानकारी सामने आ रही है शेथके शेवराम बाध पुलिया के नीचे एक युगत कर सब पड़ा मिला था ये बाक्या दो साल पहले का है उसकी जाट चल लही थी ये जो मामला है जग जिसकी सिनाग मोहिंच सुपलापुट जंग बहादू निवासी ग्राम जमलापुट के रूप में हुई थी इसमे जाट चल लही थी लगातार और इसमे पुलिया के निचे खुन से लगस्पत मिला पुलिस जाट में जुटी हुई थी लगातार और उसी के बाप जुट जो भी इसमें साथ श्याएंगे उसी क्या प्रतिक्रिया सामने आई है प्रतातन अभी कहने से बच रहा है क्योंकि फॉरंटिक्री दो साल ते लगातार जांच कर रही थी इसी के बाप जो भी मौके पर आला अविकारी जो भी से उन्होंने चहते हुए अपना फोड़ा सा पल्ला जालते हुए अपने को बचाया है क्योंकि दो साल ते से नगर पालिका यो की बड़ी लापरवाही सामने आई मामले के मताबित गाओं के मुख्यमार को कचड़े का डंपे के स्थान बना दिया गया है जोसका विरोध करने पर यो ग्रामिडों से अबद्रता करने लगे साथी पत्रकारों के सवाल पूछने पर नगल पालिका यो है कि बौछ भी गए सब्सक्राइब टिद में ल exemplo और तांग हो रहा है कि पर गिल्डों जाने से लेया है जिसकी सिकायत हम ने सापको की तिसार्ण हम पर साथान को भी इतला कि You थे कहां लो से कहां वाले विरोध कर रहे हैं इसके चकर में गाड़ी रोग दिया हमने बोला कि यहां पर कश्रा ना गिरा है जिसे हमारे गाहां में गंदगी फैल लेगी और जिसे लोग बीमार पढ़ेंगे कोई आदेश नहीं कि हम इनके गाड़ी आएं हमको आदेश देजिए हमारे कराम सबाह में अगर आप गिरा रहे हैं तो आदेश कोई नहीं लेकर आया है लोग और परदस्न कर रहे थे वो रोध कर रहे थे घंदगी फैलाने को वजय से तो वहाँ योस साब से बात करنا चाहा जिस तरह से अबहद्र वासा का प्रयोग कर रहे तेजिकारियों कर रहे थे बाहदों नहीं है और इसकी सिखायद में उच्छा दिकारियों से करूंगा है एच बीटी यू में एंबीए की छात्रा ने प्रोफेसर पर छेड़ चाड़ का रूप लगाया है वह यूती ने एक वीडियो वारेल किया है जोसमें उसने प्रोफेसर पर मालसिक प्रतार्णा की बात कही है बतादे की पुलस कमिश्णर वारेल वीडियो का संग्यान लेजाज के आदेश जारी कर दिये हैं खात्रा ने एक अपना वीडियो वारेल किया था और सोशल मेडिया में भी हमें कुछ उसके संबंद में राइट अप मिले थे हमने संग्यान में ले करके छात्रा से संपर्ख किया छात्रा ने लिखित एजहार हमें दिया है उनकी तहरीर के ऊपर उनके प्राथना पत्र के उपर कारेवाई करते हुए इसकी जांच हमने सुरू कर दी है हम इसमें जो प्रशनगत व्यक्ति हैं उनको ले आए हैं उनसे पूश्टाच कर रहे हैं और इस पूरे प्रक्रण को कॉलेज के भीतर उनस्टी के भीतर जितने भी लोग इसके प्रतश्य दर्शी है वो सारे लोग जो इसके बारे में जानते हैं उनकी पूश्टाच कर रहे हैं तो वी आर वेरी वेरी क्लियर ओन दिस हम बहुत ही साफ हैं कि सारे चीजों को सबजते हुए इसके ओपर दियमाने साथ साही कारेवाई है वो ततकाल की जाए कानपूर के नवाब गंश थाना शित्र में बनी सियाराम धाम के अंदर साथू के घायल अवस्था मिलने पर हड़कम बच गया जसके बाद परिजनों ने साथू कहलेट अस्पताल में भर्ति कराया वहीं घड़ना की जानकारे मिलने पर पहुंचे पुलिस जाज परताल मे जुन गई है अभी जैसे इनकी आवर थोड़ी सिती अच्छी होगी फिर इंसे बादचीत की जाएगी कि किन परिशितियों में और कैसे इन्होंने आत्मत्ता का प्रयास किया है सारी चीनों की जाच की जा रही है और सिग रही सब कुस किया जाएगा और यह जिली में शोशल मीडिया पर एक वीडियो वारल हो रहा है जुसमें तीन युवक एक बाइक पर बैठे हुए है इसके साथ ही एक युवक बाई पर बैठे कार्टूस हाथों में लिए हुए है और एक फिल्मी गाने पर इस्ट्राग्राम रेल बनाते नजर आए आपको बता दे कि वीडियो वारल होने के बाद एस पी ने एक्शन लिया फिल्हाल पुलिस ने सभी लोगों को गिराफ़तार कर लिया है थाना एर्वा कट्रा का मामला है ये वीडियो वारल हुआ था जिसके संबन में मेरे द्वारा थाना देक्श को CEO साब को निर्देशित किया गया था तीम्स बनाकर इसमें जो अब्यूट है उसकी तस्दीक किया गया कौन है उसकी टीम्स बनाकर सर्च किया गया तो 315 बोर के तमन्ची के साथ अब्यूट को गिराफ़तार करके अगरेतर विदिकारवई पर चले यूपी में जहां एक और रिषवत खोरी रोकरी को लेकर सीम्योगी सक्त है तो वही एक बार फिर रिषवत लेते हुए एक महिला लेकपाल का वीडियो वारल हुआ जसमें महिला लेकपाल आपने सहयोगियों के जर्यार रिषवत की मांग की है बतादे की वाइरल वीडियो का संगाल लेते हुए उबजला दिकारी ने महिला लेकपाल पर कड़ी कारिवाई के निर्देश जारी किये हैं फलहाल के लिए उतरपदेश की खबरों में बस अतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रिये प्राइब टिवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहत